नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि बालों की प्रॉब्लम रहती है। खास करके आजकल इतना पोल्यूशन हो गया है कि बाहर जब भी हम जाते हैं तो बाल हमारे असमय पकने लगते हैं, यानी कि वाइट होने लगते हैं और झड़ने की समस्या आम हो गई है। बालों का झड़ना, टूटना, असमय उनका कलर सफ़ेद हो जाना या फिर बाल दुमुहे हो जाना, ये सारी समस्याएं दो तरह से होती हैं, इंटरनल प्रॉब्लम्स की वजह से और एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स की वजह से। इंटरनल में अगर आपका खान पान सही नहीं है, जैसे कि विटामिन ई युक्त खाद्य पदार्थों का अगर आप प्रचुर मात्रा में सेवन नहीं करते हैं तो आपको प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा प्रोटीन्स नहीं लेते हैं खाने में तो भी ये प्रॉब्लम आपको होती है। यानी कि हेल्दी डाइट लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बालों पर इसका असर होता है, जैसे कि पूरे स्वास्थ्य पर होता है, ठीक वैसे ही आपके बालों पर भी इसका असर होता है। तो आज हम आप सभी के लिए एक ऐसी होममेड रेमेडी लेकर के आए हैं जिसका प्रयोग करके आप अपने बालों को खूबसूरत बना सकते हैं। दो मुँहे हैं अगर तो उनको ठीक कर सकते हैं, अगर बाल असमय आपके वाइट हो रहे हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर बाल झड़ना और टूटना जैसी समस्याएं ख़त्म हो सकती हैं। तो नोट कर लीजिए आप कि आपको औषधि में क्या-क्या चाहिए होगा। चाहिए होगा आपको 50 ग्राम आंवला, शिकाकाई ले लीजिए 50 ग्राम, दाना मेथी भी 50 ग्राम की मात्रा में ले लीजिए आप, रीठा ले लीजिए 50 ग्राम और पानी ले लीजिए आप। अब करना क्या है आपको, पानी में भिगो कर ये सारी चीज़ें रात को आपको छोड़ देना है। इस मिश्रण को सारी रात आप पानी में डाल करके छोड़ दीजिए, सारी रात वैसे ही रहने दीजिए। अगली सुबह उठ करके इसको पानी में डाल करके उबाल लीजिए 15 मिनट तक। जब ये उबल जाए तब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए पात्र को उतार के। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद इसमें एक नींबू निचोड़ लीजिए। नींबू को निचोड़ने के बाद आपको क्या करना है कि ये औषधि आपकी बन की तैयार हो गई है। अब क्या करना है आपको, इस पर ध्यान दीजिए। बालों को पहले क्लीन कर लीजिए किसी भी शैम्पू से। इसके बाद इस मिश्रण को बाल जब सूख जाएं तब उसमें लगा करके और छोड़ दीजिए आप। आपको छोड़ देना है कम से कम आधे घंटे के लिए, 30 मिनट छोड़ दीजिए, यानी कि बालों में ही सूख जाने दीजिए इस औषधि को, क्योंकि नींबू जो होता है विटामिन सी से भरपूर होता है जो कि डैंड्रफ को मारेगा। आंवला भी, शिकाकाई सारे एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से भरपूर और आपके बालों के लिए हेल्दी होते हैं। इस प्रकार से अब इस औषधि का प्रयोग आप सप्ताह में 2 दिन तक कर सकते हैं। अगर सप्ताह में 2 दिन इस औषधि का प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ एक महीनों के अंदर ही आपके बाल हेल्दी और ग्लोइंग होने लगेंगे। लेकिन इसके साथ-साथ आपको एक बात का ऑलवेज ख्याल रखना चाहिए कि आपका खान-पान बेहतर होना चाहिए, यानी कि संतुलित मात्रा में खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा बाहर की तली हुई चीज़ें, मसालेदार चीज़ों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पानी पर्याप्त मात्रा में पीना चाहिए, नहीं तो इसकी वजह से भी बाल में प्रॉब्लम आती है। चलिए एक और औषधि हम आपको बता देते हैं जिसके सहारे आप अपने बालों को खूबसूरत बना सकते हैं, यानी कि झड़ने से, टूटने से रोक सकते हैं। जी हाँ, ये औषधि है चावल का पानी। जब चावल आप बनाते हैं तो उसमें से जो माड़ निकलता है, यानी कि चावल का पानी होता है, वो ले लीजिए, राइस जूस, और इसके अलावा चाय पत्ती का पानी निकाल लीजिए और शिकाकाई, इसके अलावा रीठा, इन सब के पानी को आपको, जैसे कि चावल उबाला उसका पानी, चाय उबाला उसका पानी और शिकाकाई रीठा को उबाल लिया, इसका भी पानी ले लिया, इन सबको एक में मिक्स कर लीजिए अच्छे से। जब ये आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं तब आपको क्या करना है कि आपकी औषधि बन करके तैयार हो गई है। बालों को धो करके इसको जैसे मैंने पहले बताया ठीक वैसे ही प्रयोग करना है। दो घंटे तक, एक से दो घंटे छोड़ दीजिए। पिछले वाले जो औषधि हमने बताई उसको भी आप अगर एक घंटा छोड़ते हैं तो ज़्यादा बेहतर होता है। नहीं टाइम है तो आप हाफ आवर तो कैसे भी छोड़ दीजिए, सूखने दीजिए बालों में लग करके इस औषधि को। इसके बाद बालों को धो लीजिए। आपके बाल जो एक्सटर्नल प्रॉब्लम होती है, यानी कि बाहर से धूल गंदगी, इसकी वजह से, सूर्य की किरणों की वजह से जो बालों पर असर होता है, ये सारा ख़त्म हो जाएगा। लेकिन कुछ एक चीज़ें अंदर से भी प्रॉब्लम होती हैं, तो इसके लिए आपको अपने खान पान को सुधारना होगा। फिर आप देखेंगे कि आपके बाल हेल्दी, ग्लोइंग और खूबसूरत हो जाएंगे दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।